जय Hind class, a very warm welcome to all of you. This is Divyanshu Pandey, faculty of GK at SSB Crack Exam. आज की इस daily defence current affairs की क्लास में आप सभी डिफेंस वॉरियर्स का बहुत बहुत स्वागत और लगातार आप सभी इस क्लास से जुड़ते जाइए, जिससे कि हम आज के इस क्लास का जितने भी नेशनल और as well as international events हैं उनको हम डिस्कस करें और उनसे रिलेटेड इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस भी देखें। मुस्कान, गगनदीप, माधुरी, सोनू, जीपीएसएसआर, ज्योति, अविशा, पूरन, सिद्धार्थ, आप सभी को गुड मॉर्निंग एंड जय हिंद। और इसी के साथ हम शुरुआत करते हैं आज की अपने इस daily defence current affairs की क्लास की। जैसा कि आप सभी जानते हो कि SSB crack exam is the India's number one e learning portal, जहां पर हम आपको अपने कोर्सेज से रिलेटेड अपने ऐप पर डिफरेंट फैसिलिटीज आपको प्रोवाइड करते हैं, जहां पर आप हमारे कोर्स में एनरोल होके हमारे ऐप में उस कोर्स की video lectures, daily live classes attend कर पाओगे, स्टडी प्लान्स और स्टडी नोट्स आपको मिलता है, मॉक टेस्ट की फैसिलिटी अवेलेबल है, जिससे कि आप अपनी एक ऑल इंडिया रैंक एनालिसिस ले पाओगे। सिलेबस हमारे बिल्कुल अप टू डेट होते हैं और ऑफलाइन एक्सेस हम अपने वीडियोस और अपने डॉक्यूमेंट्स दोनों की आपको प्रोवाइड करते हैं। These are the courses which are running by the SSB Crack exam like SSB interview online course, NDA, CDS, MS, Territorial Army and many others. सभी कोर्स बंडल्स, कोर्सेज के बंडल्स भी अवेलेबल हैं और इनके टेस्ट सीरीज भी हैं। तो आप सभी के NDA, CDS और AFCAT के एग्जाम काफ़ी नज़दीक हैं, तो आप टेस्ट सीरीज ज़्यादा से ज़्यादा लगाइए जिससे कि आपकी तैयारी बेहतर हो सके। और इस क्लास की पीडीएफ को डाउनलोड करने के लिए आप सभी हमारे ब्लॉग चैनल और टेलीग्राम चैनल पर विजिट कर सकते हैं। ऐसे स्टूडेंट जो कि हमारे कोर्सेज में इंटरेस्टेड हैं उस वॉरियर टेन कोड का यूज़ करिए, जिससे कि आपको टेन परसेंट का फ्लैट डिस्काउंट मिलेगा। बढ़ते हैं क्वेश्चन ऑफ द डे की तरफ। तो कल मैंने आपको क्वेश्चन ऑफ द डे दिया था कि you have to identify this helicopter. तो फटाफट बताइए ये कौन सा हेलीकॉप्टर है जिसको आपको आइडेंटिफाई करना है। क्लास में लगातार जुड़ते जाइए, क्लास को लाइक और शेयर दोनों ही करिए आप सभी। और अगर हम इस क्वेश्चन ऑफ द डे का आंसर देखें, it is a M seventeen V five helicopter. Okay, आप सभी जानते हो कि ये डबल इंजन एक एयरक्राफ्ट है, हेलीकॉप्टर है, जिसको हमने रशिया से खरीदा हुआ है। टॉप स्पीड की बात कर लें तो 250 किलोमीटर पर आवर इसकी टॉप स्पीड है। वेट 7489 किलोग्राम, क्रूज स्पीड तो 240 पे आपका चल लेता है। और रोल आपका यूटिलिटी ट्रांसपोर्ट और जितने भी हमारे इक्विपमेंट्स रहते हैं उनको एक जगह से दूसरी जगह पहुंचाने पर इसका उपयोग किया जाता है। आप सभी जान रहे हो, चाहे वो राजस्थान हो या फिर मध्य प्रदेश हो, गुजरात हो, वहाँ पर फ्लड की सिचुएशन काफ़ी आपकी बनी हुई है, आपके नॉर्थ ईस्ट में, उड़ीसा की तरफ भी और आसाम में भी। तो इस टाइप के हेलीकॉप्टर्स का यूज़ इंडियन एयरफोर्स हमारी कर रही है। तो ये था आपका क्वेश्चन ऑफ द डे। अब चलिए बढ़ते हैं आज के पहले इवेंट के साथ। तो देखिए, Pinaka extended range rocket successfully flight tested in Pokhran. Wednesday को पिनाका, जो कि एक multi barrel rocket launcher system है, जिसको हम शॉर्ट फॉर्म में एम बी आर एल कहते हैं, उसकी सक्सेसफुल फायरिंग राजस्थान के पोखरण फायरिंग रेंज से की गई है और टोटल आपके 24 रॉकेट्स इससे यूज़ किए गए डिफरेंट डिफरेंट रेंजेस पे, जिससे कि हम ये पता लगा सके कि इसकी रेंज असल में है क्या और ये अलग-अलग आपके रेंज में कैसे टारगेट्स को हिट करती है। और ये कल देखा गया कि ये लगभग आपका 75 किलोमीटर तक की लेंथ कवर कर रही है ये सभी मिसाइल्स, और काफ़ी प्रिसाइज है, यानी कि एक्यूरेटली अपने टारगेट को हिट कर पा रही है। और आप सभी जानते हो कि ये जो हमारी एम बी आर एल है उसकी डेवलपमेंट डी आर डी ओ के द्वारा की गई है। काफ़ी बार आपके एग्जाम में भी पूछा गया है। और ये एक प्रकार का क्या है, एम बी आर एल सिस्टम है। Okay, multi barrel rocket launcher system. और जो हमारी indian army की आर्टिलरी होती है, आर्टिलरी इन्फेंट्री रेजिमेंट, उसके पास आपके ये, आ, पिनाका मिसाइल्स रहती है, जो कि अगर आप पूरे के पूरे 30 से 50 मिसाइल को फायर करते हो तो 3 किलोमीटर का रेंज पूरी तरीके से बर्बाद हो जाता है। तो इसकी अभी फायरिंग आपकी राजस्थान के पोखरण फायरिंग रेंज से की गई। अगला इवेंट हमारे अपॉइंटमेंट से रिलेटेड है। Major general R Puttarajunam assumed the appointment of ADG, Additional Directorate General in the Army Education Corps. Army Education Corps जिसको हम AEC कहा करते हैं, और आर्मी एजुकेशन कोर में ही आप सभी जानते हो कि जो NDA है, CDS है, IMA है, वहाँ पर जितने भी इंस्ट्रक्टर्स रहते हैं उनके ट्रेनिंग AEC में आपकी करवाई जाती है। तो मेजर जनरल आर पुत राजुनम को आपका इसका एडीजी नियुक्त कर दिया गया है, यानी कि ये एक प्रकार के आपके कमांडेंट रहेंगे और AEC को आपका हेड करेंगे। AEC के बारे में और कुछ जान लेते हैं। So the army education corps is an programme run by the Indian Army that develop soldiers and officers of all rank in a variety of disciplines. The center provides education in both combat and non-combat operations. The facility, the core facilities are located in the पचमढ़ी, मध्य प्रदेश। अब देखिए, मान लीजिए आप NDA में जा रहे हो तो NDA में आपके इंस्ट्रक्टर्स मिलते हैं। इंस्ट्रक्टर आपके अदर रैंक्स वाले होते हैं, जो कि आपको ड्रिल और वेपन से रिलेटेड आपको जानकारी देते हैं। बाकी एक और इंस्ट्रक्टर होते हैं जो एक प्रकार के टीचर्स होते हैं, जो कि आपके ऑफिसर्स रैंक के होते हैं। तो उन सभी के ट्रेनिंग आपके इसी आर्मी एजुकेशन एजुकेशन कोर्स से होती है और ये बताती है कि हमें अपने सोल्जर्स में किस प्रकार की ट्रेनिंग जो है इम्पार्ट करवानी है। और अगर आप भी चाहते हो कि मुझे भी आगे चलकर आर्मी का इंस्ट्रक्टर बनना है तो आप AEC कोर को ज्वाइन कर सकते हो, ओके, जो कि आपके पचमढ़ी मध्य प्रदेश में है। Next event, Indian army calls Garud aerospace expert team. तो देखिए, Garud air force aerospace expert team आपकी ड्रोन्स का डेवलपमेंट करती है। indian army ने आपके सिक्योरिटी नीड्स को लेकर गरुड़ एरोस्पेस एक्सपर्ट टीम से भी टाई अप किया है, जिससे कि indian army में जितने भी हमारे ड्रोन्स अभी सर्विस में हैं उनको हम मॉडिफाई कर सकें और उनकी स्पीड इन्हेंस कर सकें। तो इस पर जो है दोनों आपके आर्मी में और गरुड़ एरोस्पेस की टीम में आपका एक करार हुआ है। According to the Garud aerospace, demining in an inherently dangerous operation and the army is constantly endeavoring to improve the speed, cost and efficacy of this process. यानी कि indian army का मेन मोटो ये है कि हम ड्रोन्स की स्पीड इंक्रीज कर सकें, उसकी कॉस्ट को कम कर पाएँ और उसमें जो इफिकेसी हो वो काफ़ी बेहतरीन हो। तो इस कारण से indian army जो है गरुड़ एरोस्पेस इंडस्ट्री के साथ अब टाई अप कर रही है। The army also intends to further the usage of drones in integrated integral day-to-day activities as well as blaster effectiveness. अब रडार्स का सिस्टम तो हम लगाए रहते हैं, लेकिन जो रडार होते हैं, मान लीजिए इसके ऊपर आपका रडार लगा हुआ है, ठीक है, अब ये सिग्नलिंग दे रहा है, लेकिन रडार अपने नीचे के स्थान पर उनकी वेव्स नहीं जाती हैं, जिससे कि सुरक्षा कारणों का खतरा आपका बना रहता है। और हमने पिछले साल देखा था कि इसी प्रकार से एयर नगरोटा में जो इंडियन एयरफोर्स का आपका स्टेशन है, वहाँ पर ड्रोन से आपका बम गिरा दिया गया था। तो इस कारण से अब ड्रोन की टेक्नोलॉजी हम कैसे डेवलप कर सकें कि जहाँ पर हमारे रडार्स की सिग्नलिंग नहीं होती है, वहाँ पर हम अपने ड्रोन्स को भेजकर जो है अपनी सीमा की सुरक्षा कर सकें। और अब ये विचार किया जा रहा है कि 24 इंटू सेवन आवर जो है आपका इस सर्विस को हम एडॉप्ट कर पाएँ। Next event, South African army chief visited India. तो देखिए साउथ अफ्रीका जो कि अफ्रीका कॉन्टिनेंट के एकदम साउथ हिस्से में आता है, उनके जो चीफ हैं जिनका नाम सेंट लेफ्टिनेंट जनरल लॉरेंस है, वो भारत की यात्रा पर आए हैं, जहां पर उन्होंने इंडियन एयरफोर्स के चीफ विवेक राम चौधरी जी से बायलैटरल इश्यूज और डिफेंस कोऑपरेशन पर टॉक की। इसके अलावा वो हमारी indian army के इंटीग्रेटेड हेडक्वार्टर और शत्रुजीत ब्रिगेड जो हमारी indian army की है वहां पर वो गए, जहां पर उन्होंने indian army के शत्रुजीत ब्रिगेड की हिस्ट्री देखी, उनके काम करने का तरीका देखा और उनसे काफ़ी ज़्यादा आपके प्रभावित भी हुए हैं। दोनों देशों की बात कर लें तो हिस्ट्री तो काफ़ी पुरानी है, लेकिन 1994 में दोनों देशों ने joint commission at the level of foreign ministers की बैठक करना आपका शुरू कर दिया, जो कि दोनों देशों के लिए काफ़ी म्यूचुअली बेनिफिशियल है। और IBSMAR India Brazil South Africa maritime exercise भी दोनों देशों के बीच आपकी कंडक्ट हुआ करती है। The two sides also exchange views on regional and multilateral issues, जिसमें आपका यूनाइटेड नेशंस, ब्रिक्स, IBSA और आपका इंडियन ओशियन रिम एसोसिएशन शामिल है। साउथ अफ्रीका इंडिया को अपने तरफ से पूरी जोर से ये सपोर्ट कर रहा है कि वो भारत को यूनाइटेड नेशंस के सिक्योरिटी काउंसिल में परमानेंट रिप्रेजेंटेशन दिलाने के लिए अपनी वकालत करेगा और भारत को वोट भी करेगा। Okay, while the Indian side express its support for the South Africa's BRICS chairmanship in 2023। 2023 में ब्रिक्स जो आपका समिट है उसकी अध्यक्षता कौन करने वाला है आपकी बार 2023 में? साउथ अफ्रीका करेगा। तो यहाँ से आपने देखा दोनों देशों के बीच रिलेशंस के कितने मजबूत हैं और आर्मी के स्तर पर भी दोनों देशों के बीच आपकी टॉक्स हुआ करती हैं। Next event, young lions champ 2022। तो देखिए इंडियन मिलिट्री ट्रेनिंग टीम जिनका नाम इम, इमट्रैट है, Bhutan, organize a young lions championship for children from all across Bhutan, जिसमें 227 चिल्ड्रन इसमें पार्टिसिपेट किए हैं। The event further strengthen the bond between the Bhutan and the Indian army. तो देखिए भूटान जो हमारा सबसे अच्छा पड़ोसी देश है और उनको सुरक्षा हम प्रोवाइड करते हैं, और इंडियन मिलिट्री ट्रेनिंग टीम के द्वारा भूटान के 227 बच्चों को जो है यंग लॉयंस चैंपियनशिप की आयोजित की गई है, जिसमें वहाँ के जितने भी युवा बच्चे हैं वो अलग-अलग प्रकार के स्पोर्ट एक्टिविटी में उसमें पार्टिसिपेट कर पाएँ और अपने खेल को और भी आगे बढ़ा पाएँ। आप सभी जानते हो कि जो भूटान है भारत के लगभग चार शहरों, चार स्टेट्स के साथ आपका बॉर्डर साझा करता है, जिसमें असम, अरुणाचल, बंगाल और आपका सिक्किम शामिल है। ये कहा जाता है कि भूटान जो है एक बफर स्टेट है जो कि इंडिया और चाइना के बीच में आता है। बफर स्टेट आपका मेनली नेपाल को ही कहा जाता है क्योंकि ये दोनों देशों के बीच आ जाता है, ठीक है। Securities of Bhutan present border, specially its western border, is very important for India. इस कारण से आपने देखा था कि 2017 में जो आपका चिकन्स पॉइंट पे चाइना और भारत की आर्मी एक दूसरे के सामने आ गई थी, 72 डेज का डोकलाम स्टैंड ऑफ था, तो भूटान को सिक्योर करने के लिए था। इसके अलावा both India and Bhutan are founding members of the SAARC that deals with the economic, social, cultural development in the South Asian regions. और दोनों ही देश आपके BBIN, आप सभी जानते हो, भूटान, बांग्लादेश, इंडिया, नेपाल, बिम्स्टेक, इन सभी आपके ऑर्गेनाइजेशन में शामिल हैं। और भारत के पास भूटान की कम्युनिकेशन, फॉरेन और डिफेंस, ये तीनों मैटर्स भारत के पास हैं। ओके, यानी कि भूटान को रिप्रेजेंट कौन करता है? आपके यूनाइटेड नेशन पर भारत ही करता है। उनकी सुरक्षा कौन करता है? भारत करता है। उनका फॉरेन जितना भी आपका अफेयर्स होता है कौन देखता है? भारत ही देखता है। तो ये दर्शाता है कि दोनों देशों के बीच संबंध कितने अच्छे हैं। आगे बढ़ते हैं अपने ऐसे स्टूडेंट्स जो कि अपने ssb interview की प्रिपरेशन करना चाहते हैं वो ssbcrack exam के इंटरव्यू ऑनलाइन कोर्स में जुड़ सकते हैं, जिसके लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में दी गई है और आपको 1 ईयर का एक्सेस हम अपने इस कोर्स में प्रोवाइड करते हैं। समय आ गया है रिव्यू क्वेश्चंस को कवर करने का। तो पहला क्वेश्चन है आज के इस क्लास का, young lions championship for children organise at where? Bhutan, Bharat, Nepal, none. चलिए फटाफट बताइए, यंग लॉयन चैंपियनशिप जो चिल्ड्रन के लिए अभी ऑर्गेनाइज हो रही है वो कहाँ पर कंडक्ट हो रही है? And the correct answer of this question is the option A, that is the Bhutan. ठीक है, भूटान में ये आपकी प्रतिस्पर्धा ऑर्गेनाइज हो रही है जिसमें आपका शूटिंग शामिल है, रेसिंग है, ठीक है, कैंपिंग है। तो यहाँ पर आप देख रहे हो कि हम कैसे जो है आपके कैंप्स करते हैं माउंटेन रीजन्स पे। और आप सभी जानते हो कि भूटान में 60,000 भारतीय भी रहते हैं, ये भी आपको पता रहना चाहिए। Pinaka is developed by JAXA, DRDO, Boeing या फिर आपका कोचिन शिपयार्ड लिमिटेड।
चलिए आंसर बताते जाइए, जहां कहीं भी आपका डाउट हो तो आप पूछ सकते हो। और इसका आपका राइट आंसर है option D, that is the DRDO. ठीक है, तो डीआरडीओ ने इसकी डेवलपमेंट की है। इसकी रेंज हम कह सकते हैं कि 75 टू 80 किलोमीटर की होती है। It is a type of a multi barrel rocket launcher system. ठीक है, Exercise IBSMAR conducted between India and Brazil, South Africa, UAE या फिर both A and B. And the right answer of this question is the option B, that is the South Africa. Sorry, not a South Africa, इसका आपका correct answer both A and B है। ठीक है, यानी कि आपका ऑप्शन डी साउथ अफ्रीका तो है ही है, उसमें आपका ब्राजील भी शामिल है, यानी कि I for India, B for Brazil, S for South Africa, multilateral exercise. ठीक है, मैरीटाइम एक्सरसाइज, indian navy और उन दोनों देशों की नेवी इसमें पार्टिसिपेट आपका करती है। High altitude warfare school comes under which command? Eastern command, northern command, western command, army training command. High altitude warfare school भारतीय थल सेना के किस कमांड के अंतर्गत आता है? And the correct answer is the option B, that is the northern command. Northern command कहाँ है? जम्मू कश्मीर में, जो पूरे जम्मू कश्मीर रीजन और आपके लद्दाख के रीजन को देखती है। ठीक है, और ये आपका high altitude warfare school Kashmir Gulmarg में आपका स्थित है। Patriot guidance missile system developed by America, China, Germany, Russia.
चलिए लगातार आंसर देते जाइए, क्लास को लाइक भी आप सभी करिए। और इसका आपका राइट आंसर है option A, that is the America. ठीक है, 150 किलोमीटर इसकी आपकी रेंज होती है और ये आपका M one four one Patriot guidance missile system है अमेरिका का, जिसको विश्व के अन्य देश भी इसका इस्तेमाल करते हैं, जिसमें आपका सऊदी अरबिया भी शामिल है। Konkan Shakti exercise conducted between India and Singapore, Oman, Indonesia या फिर आपका ब्रिटेन। बिंदु सिंह, अगर आप OTA का एग्जाम दे रहे हो तो 200 में आपका लगभग 120 हो, तब तो आप एकदम सेफ पोजीशन पे हो। ठीक है, कोई आपको हिला नहीं सकता। बाकी IMA, AFA में जा रहे हो जहाँ पे 300 नंबर का पेपर रहता है, 170 के ऊपर ही रहना है। ठीक है, तभी कुछ कल्याण हो पाएगा। And the correct answer of this question is the option D, that is the United Kingdom. ठीक है, कोंकण शक्ति एक्सरसाइज हम यूके के साथ कंडक्ट करते हैं। The Karakoram range covers part of, Karakoram जो रेंज है हिमालय की वो किस पार्ट को आपका कवर करता है? चार ऑप्शंस आपके सामने दिए गए हैं, पढ़िए और बताइए कि इसका आपका राइट आंसर क्या होगा। हम्म, तो जितने भी बच्चे बॉयज गर्ल्स NDA CDS के लिए प्रिपरेशन कर रहे हैं, काफ़ी अच्छे तरीके से अब रिवीजन आपका शुरू हो जाना चाहिए। बाकी जो माइनस मार्किंग होती है उससे आप बचिएगा ना। अब 200 में से 100 110 नंबर लाना कोई बड़ी बात नहीं है, अच्छे से करेंगे हो जाएगा। इंग्लिश में ज़्यादा से ज़्यादा स्कोर करिए क्योंकि वही आपका एक नंबर गेनिंग पेपर रहता है। ठीक है, and the right answer is the option C. Afghanistan, China, Bharat, Pakistan, Tajikistan, इन सभी को आपका ये कवर कर लेता है। ठीक है, आपका काराकोरम रेंज। Sarvatra Vijay is the motto of, Sarvatra Vijay is the motto of Rajput regiment, Dogra regiment, Sikh regiment, none of the above.
सागर, इंग्लिश और हिंदी दोनों में पेपर आता है, ठीक है। बताइए, आप लाइव क्लास में आए हो लेकिन आपको ये नहीं पता है कि CDS का एग्जाम कैसे होता है, ऐसे तो क्लियर नहीं होने वाला है। And the right answer is the option A, that is the Rajput regiment. सर्वत्र विजय, विक्ट्री एवरीवेयर। कर्तव्यम अनतवम, duty before death is the motto of Rajput, Dogra, Sikh, none of the above. And the correct answer is the option B, okay, that is a Dogra. तो देखिए वॉर क्राई इनका ज्वाला माता की जय, रेजिमेंटल सेंटर उत्तर प्रदेश के फैजाबाद में, और ये भारतीय थल सेना में आपका 1877 से एक्टिव हैं। Which of the following is not a landlocked country? Laos, Serbia, Ethiopia या फिर आपका कंबोडिया। इनमें से कौन सा देश आपका लैंडलॉक्ड कंट्री नहीं है? और कल आप सभी ने जहीर सर की क्लास अटेंड की कि नहीं, हिस्ट्री वाली? And the correct answer is the option D, that is the Cambodia. तो चलिए आपको ले चलते हैं बे ऑफ बंगाल के साउथ तरफ, जहां पर आपका ये कंबोडिया, कंबोडिया तो वैसे आपका साउथ चाइना सी से ही रिलेट है, ठीक है, और ये आपका किसी भी प्रकार से लैंड लॉक्ड कंट्री नहीं है। बाकी आप लाओस देख लीजिए, सर्बिया तो इसमें है नहीं, इथोपिया भी नहीं है। Q R F V stands for, Q R F V stands for what? फटाफट पढ़िए और बताइए कि इसका आपका राइट आंसर क्या होगा।
And the correct answer is the option A, quick reaction fighting vehicle. ये इनका आपका फुल फॉर्म है, ठीक है। और आप सभी जानते हो इस ट्रक को जो कि आर्मर्ड व्हीकल ट्रक है उसको टाटा कंपनी के द्वारा बनाया गया है और indian army को दिया गया है, जिसकी डिप्लॉयमेंट कहाँ पे करवाई गई आपके लद्दाख रीजन पर कराई गई है। Which is the third highest rank of the Indian army? Indian army की तीसरी सबसे हाईएस्ट रैंक इनमें से क्या है? Major general, lieutenant colonel, major, captain. चलिए लगातार आंसर करते जाइए। And the correct answer is the option A, that is the major general, जिनको हम थर्ड हाईएस्ट रैंक कहते हैं और ये आपके 2 स्टार जनरल रैंक होती है, ठीक है, जो कि एक डिवीजन को आपका कमांड करती है। Which countries are divided by the 9 dash line? देखिए काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, चाहे वो आप डिफेंस में रख लीजिए, करंट अफेयर में रख लीजिए इसको, या फिर ज्योग्राफी में रख लीजिए। ये क्वेश्चन पूछे जाने की संभावना है और क्यों संभावना है वो आपके आंसर में व्यक्त होगा। फटाफट बताइए। And the correct answer is the option A, China और ताइवान। तो देख लीजिए ये आपका चाइना है और ये आपका ताइवान है, ठीक है। इनको जो आपका डिवाइड जो करती है उसको हम क्या कहते हैं, 9 डैश लाइन कहते हैं। Okay, Baghdad is the capital of Iraq, Iran, UAE या फिर आपका इटली। चलिए फटाफट बताइए बगदाद इनमें से किस देश की राजधानी है? और अगर हम इसका करेक्ट आंसर देखें तो बगदादी जो कि बगदाद का है वो आपकी इराक की राजधानी है, ठीक है। तो इराक को आप देख पा रहे हो, इनके right hand side Iran, south में आपका टर्की और आपका सीरिया, लेफ्ट हैंड साइड पे सऊदी अरबिया और आपका जॉर्डन, और नीचे की तरफ आपका कुवैत आ जाता है, ठीक है। तो ये आपका क्या है, Baghdad, Iraq.
बगदादी मारा गया है कि नहीं मारा गया है? न्यूज़ चैनल पे तो रोज दिखाते हैं। Toota Tiger book is written by Swami Virupaksha, retired major general G D Bakshi, Hugh Strachan, doctor A P J Abdul Kalam. Toota Tiger book इनमें से किसने लिखी है? चलिए फटाफट बताइए। And the right answer of this question is the option A, Swami Virupaksha. मैं सभी जान, मैं जानता था आप ऑप्शन बी ही बताओगे। यहाँ पे मेजर जनरल आ गया और यहाँ पे जीडी बख्शी खड़े भी हुए हैं, लेकिन इन्होंने इस पुस्तक को लिखा नहीं है। कल इस पुस्तक का विमोचन किया गया है, लेकिन लिखा किसने है? स्वामी विरूपाक्ष ने। अब ये बुक किस पर आपका बेस्ड है? तो आप सभी जानते हो कि श्रीलंका में जो लिट्टे ऑपरेशन हो रहा था, वहाँ पर लिट्टे में और श्रीलंकन सरकार में मध्यस्थता हो सके, इसलिए श्री श्री रविशंकर ने वहाँ पर शांति की पहल की थी और उस समय जितनी भी चीज़ें आपकी घटित हुई थी उनको इस बुक में आपका लिखा गया है, जिसका नाम है टूटा टाइगर। स्वामी विरूपाक्ष के द्वारा इस पुस्तक को लिखा गया है। Kakrapar atomic power station is located in Tamil Nadu, Gujarat, Madhya Pradesh या फिर आपका Uttarakhand. And the correct answer is the option B, that is the Gujarat. ठीक है, तो काकरापार आपका कहाँ पे है? गुजरात में है। Which of the following ports is are located in the Tamil Nadu? इनमें से कौन सा पोर्ट, कौन सा बंदरगाह तमिलनाडु राज्य में स्थित है? Kochi, Chennai, Ennore, both B and C. और इस बार के बच्चों एनडीए और CDS exam में आप सभी तैयार हो जाइए। बार-बार मैं आपको बताता रहता हूं कि कहां-कहां से आपको तैयारी करनी है, जहां से आप लगभग 10 से 12 क्वेश्चन तो ऐसे ही करके आ जाएंगे। पहला, डिफेंस एक्सरसाइज, ठीक है। दूसरा railway zones, that is railway headquarter, फिर आपका इंडियन पोर्ट्स, फिर आपका डैम्स, फिर नेशनल पार्क जिसमें टाइगर रिजर्व, बायोस्फीयर रिजर्व सब आपके इंक्लूड हो जाते हैं। एलिफेंट रिजर्व भी आप, एलिफेंट कॉरिडोर अभी आप आपका उसमें कवर कर लीजिए। फिर रामसर वेटलैंड आ जाता है, ओके, अभी आपके खबरों में ये बना हुआ है। फिर रशिया वर्सेस आपका यूक्रेन वार आ जाता है, जहाँ से क्वेश्चन पूछेगा, और इसकी ज्योग्राफी से क्वेश्चन पूछे जाना की ज़्यादा संभावना है ना। तो ये सभी आप टॉपिक्स देख सकते हो। Nuclear power plant, thermal power plant, that is energy, question आपके यहाँ से आएगा। पॉलिटी में देख लीजिए, जो कि अभी आपके रिसेंटली अमेंडमेंट हुए हैं ना, वहाँ से आपका क्वेश्चन। तो कुछ ऐसी जगह है जिससे आपके लगभग 10 से 12 क्वेश्चन तो आपके यहीं से बन जाते हैं, बाकी आपको टहलने की ज़्यादा जरूरत पड़ती नहीं है। तो इसका आपका राइट आंसर है option C, that is both B and C, ठीक है। तो ये देखिए एन्नोर पोर्ट जिसको कामराजार पोर्ट कहते हैं और चेन्नई पोर्ट, दोनों की आपके कहाँ पर हैं? आपके मुंबई में, सॉरी तमिलनाडु में है, ठीक है। नेक्स्ट आपका exercise Ekta conducted between India and Qatar, Oman, UAE या फिर आपका Maldives. And the right answer of this question is the option D, that is the Maldives, ठीक है। ये आपका मालदीव्स के साथ हम करते हैं। Indian army has how many training commands? 1, 4, 5, 6। Indian army की कितनी आपकी ट्रेनिंग कमांड्स हैं आप सभी को बताना है। And the correct answer is the option A, only 1, ठीक है। और वो कहाँ पे आपके हिमाचल प्रदेश की राजधानी शिमला में आर्मी ट्रेनिंग कमांड है, जिसको हम आर ट्रैक कमांड भी के नाम से जानते हैं। M I L M I thirty five is a attack helicopter, fighter jet, tank या फिर आपका अनमैन्ड एरियल व्हीकल।
And the correct answer is the option A, that is the it is a type of a attack helicopter manufactured by the Russia, used by the Indian Air Force. Sub-lieutenant rank of Indian Navy is equivalent to which rank of Indian Army? Commodore, Captain, Commander, Lieutenant. And the right answer is the option D, that is Lieutenant. ठीक है, दोनों रैंक को आप देख पा रहे हो। अगर आप indian navy में जाना चाहते हो तो सबसे पहली रैंक आपको सब लेफ्टिनेंट की मिलेगी, आर्मी में जाओगे तो आपको लेफ्टिनेंट की मिलेगी, और एयरफोर्स में जाओगे तो आपको फ्लाइंग ऑफिसर की मिलेगी। ठीक है, अपने ssb interview की प्रिपरेशन को करने के लिए आप सभी ssbcrack exam के इंटरव्यू ऑनलाइन कोर्स में इनरोल हो सकते हैं, जिसके लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दी गई है, और यहाँ से आप वन ईयर का कोर्स का एक्सेस लेके पूरी तरीके से अच्छे से तैयारी कर पाएंगे। क्वेश्चन ऑफ द डे देख लेते हैं आज की इस क्लास का क्या है। So question of the day is you have to identify the rank. ठीक है, रैंक बताना। देखिए रैंक इस ऑफिसर की आपको दिख भी रही है, इसका आंसर आपका आना चाहिए। कल के नेक्स्ट सेशन में हम देखेंगे। So before you wind up, I again want to tell that these are the courses which are provided by this ssbcrack exam. Bundles and test series of all the courses are available in a very affordable price. So you have to enroll yourself in these courses and enhance your preparation. You can download the PDF of this class from our Telegram and blog channel. So visit there and get the PDF. Those students who are interested in our courses, they can use this Warrior 10 code and get, get 10% flat discount. Jai Hind.